Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन के हेयर वॉश की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो गाइज़ आज हम करवा रहे हैं जशन को हेयर वॉश। गर्मी बहुत ज़्यादा है, स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है और मानसून में तो इतनी ज़्यादा स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है कि बाल बिल्कुल चिप-चिप होने लग जाते हैं। तो जशन को वीक में दो से तीन बार हेयर वॉश करवाना ही पड़ता है। उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है, जिस वजह से उसके बाल बहुत ज़्यादा, बहुत जल्दी गंदे भी हो जाते हैं। तो मैंने सोचा था कि ना आज मैं किसी और शैम्पू से जशन को हेयर वॉश करवाऊंगी। आप भी सोचेंगे कि हर बार एक ही शैम्पू का मैं रिव्यू करती हूँ। तो गाइज़ जो रियलिटी है, रियलिटी में मतलब कि बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। हमें, मुझे दो तीन साल हो गए हैं, मैं ये वाला शैम्पू ही यूज़ करती हूँ। इसी से उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हुए हैं, स्ट्रॉन्ग बने हैं। इसके अलावा मस्टर्ड ऑयल से मैं ऑयलिंग करती हूँ। इसके अलावा कोई भी चीज़ मैं उसके बालों में यूज़ नहीं करती हूँ। कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें मैं उसके बालों में नहीं लगाती हूँ। अगर उसे इचिंग या डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो तो मैं दही उसके बालों में लगा देती हूँ। बस ये घर की चीज़ें ही हैं। शैम्पू आयुर यू आयुर का शैम्पू यूज़ करती हूँ और ऑयलिंग के लिए मस्टर्ड ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल। तो आयुर शैम्पू मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है। काफ़ी कम प्राइस में आप इसकी वन के जी की बॉटल ले सकते हैं। तो जशन को दो बार मुझे शैम्पू करवाना पड़ता है क्योंकि उसके बालों में ना ऑयल काफ़ी ज़्यादा लगा होता है। फ़र्स्ट टाइम जब मैं शैम्पू करती हूँ तो इतनी झाग नहीं हो पाती है। तो पहली बार जब मैं शैम्पू करती हूँ सारी डस्ट ऑयल वगैरह निकल जाता है। उसके बाद दोबारा मैं एक बार फिर से शैम्पू करती हूँ, फिर वो बहुत अच्छी तरह से लेदर करता है क्योंकि तब तक ना बाल बिल्कुल क्लीन हो जाते हैं। दो बार शैम्पू करवाना पड़ता है बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग। तो दोबारा मैं शैम्पू ले रही हूँ। मुझे ये वाला शैम्पू इतना अच्छा लगता है ना, इसके इंग्रेडिएंट्स जो है वो बिल्कुल हर्बल है, नेचुरल है, लेदर बहुत अच्छा करता है, एक्स्ट्रा कंडीशनर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी जो अगर आप इसका रेगुलर यूज़ करेंगे। रेगुलर यूज़ करने से ही आपको इसके अच्छे वाले फ़ायदे देखने को मिलेंगे। आप जशन को पिछले दो सालों से देख रहे हैं, मैं यही वाला शैम्पू यूज़ करती हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। लेदर आप देख सकते हैं कितना अच्छा लेदर करता है और काफ़ी कम प्राइस में आप इसकी वन के जी की बॉटल ले सकते हैं। आपका आराम से तीन से चार महीने ये वाला शैम्पू चल जाएगा। तो देखिए अब मैंने दोबारा जशन के बालों में शैम्पू लगाया, अच्छी तरह से मसाज की है, लेंथ पर मसाज की है। बालों की लेंथ आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा उसके बाल लंबे हैं उसकी एज के अकॉर्डिंग। गर्मियों में तो मतलब गर्मियों में तो फिर भी ठीक है, अब जो मौसम चल रहा है ना इसमें बाल इतने ज़्यादा चिपचिप करते हैं कि उसे इचिंग इतनी होती है, हर दूसरे से तीसरे दिन वो कहेगा कि मुझे हेयर वॉश करवा दो, मुझे ना बड़ी खारिश हो रही है, बाल चिप चिप हो रहे हैं। वैसे तो हम उसके ऑयलिंग करने के बाद ब्रेड बनाकर रखते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने पानी डाल दिया है, सारा शैम्पू निकल चुका है। लास्ट में मैंने इस तरह से बन बना दिया है। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो गाइज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए बनाती रहूँगी। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.